हेलो, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? Welcome to our channel m.a recipes। और आज मैं आपके लिए लाई हूँ mango jam. जी हाँ, mango jam. ये मौसम तो आपको पता है, आम आते हैं बहुत ज़बरदस्त, तो आप उसकी क्यों ना jam बना के रख लें। jam तो एक ऐसी चीज़ होती है जो घर में सभी लोग खाना पसंद करते हैं, बच्चे क्या बड़े क्या। तो ये देखिए, ये मैंने jam बनाई है, इसे मैं ब्रेड पे लगा के खाने वाली हूँ और ये बहुत ही tasty jam बन के तैयार होती है। तो सबसे पहले जो है एक काम कीजिए, मेरे चैनल को अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और ये रेसिपी पूरी एंड तक देखिए, उसे लाइक कीजिए और दूसरों तक ज़रूर पहुँचाएँ, शेयर भी कीजिए और कमेंट करके मुझे राय भी दें कि आपको ये कैसी लगी। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने लिए हैं आम पके हुए और ये है कैरियाँ। मैंने लिए हैं चार पके हुए आम और उसकी आधी कैरियाँ ली हैं, कच्चे आम दो। तो ये आधी आधी क्वांटिटी रखनी है आपको, चार आम लेने हैं और दो कैरियाँ, ये क्वांटिटी याद रखनी है। तो सबसे पहले जो है मैंने यहाँ आम को प्योरे कर लिया है। उसके बाद जो है मैं यहाँ जो सेम कच्चा आम लिया है मैंने, उसे भी प्योरे कर लूँगी। तो बहुत ही खट्टी मीठी सी jam बन के ये तैयार होती है, जो खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए इसका प्योरे भी तैयार है। अब एक पैन में सबसे पहले जो मैंने आम का प्योरे लिया था वो डालूँगी। गैस जो है हमें मीडियम फ्लेम पे रखनी है और इसे पकाना है दस मिनट तक अच्छे से। आम जो है आपको बहुत अच्छे टेस्ट वाले फुल पके हुए लेने हैं, जब भी आपकी jam जो है अच्छी बनेगी। तो ये देखिए दस मिनट हो गए थे इसे पकते हुए। तो यहाँ जो है अब मैंने इसमें कच्चा आम ऐड कर दिया है, कच्चे आम का प्योरे। तो इसे भी मैं अच्छे से मिला लूँगी। कलर देखिए कितना ज़बरदस्त आया है। इसे मैं पाँच मिनट तक पकाऊंगी। अब बाज़ार से jam लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप घर में बहुत ईज़िली बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने ऐड की है चीनी सिक्स टेबल स्पून। आप चाहें तो इसे घटा बढ़ा सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर आपके आम ज़्यादा मीठे हैं तो इसे कम कर लीजिए, अगर आपके आम थोड़े कम मीठे हैं तो इसे ज़्यादा कर लीजिए, या आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा डाल लीजिए, कम मीठा पसंद है तो कम डाल लीजिए। ये घर में बनाने का यही फ़ायदा होता है कि आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे बना सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, घर में बना रहे हैं, बहुत सेफ़ है। आजकल बाहर का खाना अनसेफ़ है बहुत। और ये तो आप आराम से अपने बेबीज़ को भी खिला सकते हैं सेवन मंथ प्लस। तो ये देखिए ये अच्छे से पक गई है। आपको इसकी कंसिस्टेंसी चेक करनी है। जब ये बिल्कुल गाढ़ी हो जाए, आपको लगे कि इसके बाद ये गाढ़ी नहीं हो सकती, उसके बाद ही आपको गैस बंद करनी है। देखिए कितनी थिक हो गई है ये। मैंने इसे बीस मिनट पकाया है। अगर आप ये बीस मिनट बाद भी गाढ़ी ना हो तो इसे आप इसे और पका लीजिए।
तो ये देखिए, मुझे लगता है ये बिल्कुल रेडी है, लगता क्या है। तो चलिए मैं गैस जो है यहाँ बंद कर दूँगी। तो इसको जो है मैं थोड़ा ठंडा कर लूँगी। ठंडा करने के बाद जो है मैंने इसे इस जार में निकाल लिया है। एयर टाइट जार है ये। और उसके बाद जो है इसे मैं रेफ्रिजरेट करके रख लूँगी। मुझे जब यूज़ करना हो इसे निकालो, खाओ, इंजॉय करो। आप इसे इजीली एक डेढ़ महीने आराम से चला सकते हैं, बल्कि एक डेढ़ महीने से ज़्यादा ही चला सकते हैं मैं कहूँगी। लेकिन ये टेस्ट में इतनी अच्छी होती है कि इतने दिन बचती नहीं है। तो thanks for watching, bye bye. Next recipe में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।